हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब अच्छे होंगे। और आज है 14 नवंबर 2020, तो आज है Diwali. तो आप सभी को Diwali की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि अभी शाम का टाइम है। हाँ बेटा, हाँ चलेंगे बेटा। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि अभी शाम से व्लॉग की स्टार्टिंग कर देती हूँ, क्योंकि फिर बहुत टाइम हो जाएगा, क्योंकि वही है फिर पूजा का प्रिपरेशन हो जाता है, खाना बनाना हो जाता है और फिर फिर पूजा करेंगे और फिर बहुत टाइम हो जाएगा। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि आज जल्दी खाना बनाना स्टार्ट कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी तकरीबन सवा चार का टाइम हो रहा है और मैं अभी बनाने वाली हूँ Palak Paneer. तो बस अभी मैंने यहाँ पर पालक उबलने के लिए रख दी है। जैसा आज का व्लॉग होने वाला है काफी इंटरेस्टिंग, तो प्लीज व्लॉग में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। और व्लॉग पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा। और हमारे चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी जल्दी जल्दी से बनाना स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि वही है फिर विहान भी बहुत ज्यादा परेशान करने लग जाएगा, तो फिर बाद में फिर तैयार होंगे। तो बस अभी फिर मैं बना लेती हूँ खाना। तो चलिए फिर स्टार्ट कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी मैं पालक में दो मिर्ची भी ऐड कर देती हूँ, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। और बस इसी तरीके से बस ज़्यादा देर के लिए तो इसको नहीं पकाऊंगी, जल्दी से बस थोड़ा सा बॉयल ही चाहिए क्योंकि पालक बहुत जल्दी गल जाती है। तो बस अभी आप देख सकते हैं कि अच्छे से पालक ने पानी छोड़ दिया है। बस इतना ही फिर मैं अभी इसको पकाऊंगी। तो फ्रेंड्स, पालक में थोड़ा बॉईल आ चुका है क्योंकि बहुत ज़्यादा तो उसे उबालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि तब तक बाकी प्रिपरेशन कर लेती हूँ तब तक, क्योंकि पालक थोड़ी ठंडी हो जाएगी, क्योंकि उसका पेस्ट गर्म में तैयार नहीं कर सकती हूँ, तो इसलिए तब तक फिर वो थोड़ा ठंडा होता है। तो तब तक मैंने सोचा कि लहसुन प्याज का प्रिपरेशन कर लेती हूँ। तो बस लहसुन मैंने ऑलरेडी काट लिया है और यहाँ पर फिर मैं प्याज काट लेती हूँ। उसके बाद में फिर ये है, जैसे ही फिर ये अभी ठंडा हो गया है तो अभी इसको बस एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और उसके बाद में फिर बाकी प्रिपरेशन करूँगी। तो बस अभी इसको फिर मैं पीस लेती हूँ पेस्ट को। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो धनिया था उसको ऑलरेडी पहले ही वॉश करके रख लिया था, तो इसको भी साथ में पीस लूँ, क्योंकि क्या है ना कि पालक में जैसे कि ऊपर से धनिया वैसे डालते हैं तो वो इतना मतलब मज़ा नहीं आता है, तो ये जब साथ में इसके पिस जाता है ना पेस्ट में, तो वो काफ़ी खाने में बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर आ जाता है। तो बस अभी इसमें थोड़ा सा पानी और डाल के इस तरीके से मैं पूरा निकाल के रख लेती हूँ। और फिर जल्दी जल्दी आज तो आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि Diwali के दिन में कितने सारे काम हो जाते हैं, तो कभी कुछ करना है, कभी कुछ करना है। और फिर वही है कि आप समझ सकते हैं कि घर में जब कोई बड़ा नहीं होता है तो जब एक को ही सारी चीज़ें संभालनी पड़ती है तो कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो फ्रेंड्स, बस यहाँ पे पालक का पेस्ट तो रेडी हो चुका था, तो बस यहाँ पे फिर मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर दिया था और जीरा डाल दिया है। और बस उसके बाद में फिर क्या है ना कि जो मतलब पालक का जो बाकी चीज़ों का और प्रिपरेशन है वो भी मुझे करना है। तो बस अभी यहाँ पे जैसे कि प्याज और लहसुन वगैरह मैंने डाल दिया, तो जब तक वो थोड़ा सा ब्राउन कलर में हो जाएगी प्याज, तो उसके बाद में फिर मैं, मैं इसमें टमाटर ऐड करूँगी। तो फिर मैं जल्दी से टमाटर काट लेती हूँ। और फिर वही है कि बीच बीच में बाकी चीज़ें भी मुझे देखनी पड़ रही थी, तो बीच बीच में जाके मैं अपने बाकी काम भी कर रही थी और फिर बाद में मतलब क्लिप्स को ऐड कर रही थी।
पीस छोटे करूँ ना?
तो फिर यहाँ पे तब तक फिर पनीर को भी काट लेती हूँ जब तक उसका थोड़ा मिक्सचर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं पालक का पेस्ट रेडी है और यहाँ पे मसाला जो आ, मतलब ये जो टमाटर प्याज का जो प्रिपरेशन जो मुझे करना है वो भी मुझे आ, मतलब आ, हो गया है। तो उसका भी मुझे पेस्ट तैयार करना है, क्योंकि अगर हम डायरेक्टली उसकी जो प्यूरी बनाते हैं ना कच्चे इसकी, तो वो थोड़ी खाने में थोड़ी अच्छी नहीं लगती है। तो इससे क्या है ना सारे मसाले आ, मतलब सारा जो टमाटर प्याज वगैरह वो अच्छे से थोड़ा सा बॉईल हल्का सा हो जाता है उनमें। तो उसके बाद में जब जो पेस्ट तैयार होता है ना, तो उससे जो है ना Palak paneer का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। तो बस अभी उसका दोनों का मतलब पालक का भी पेस्ट रेडी हो चुका है और ये टमाटर प्याज का भी पेस्ट रेडी हो चुका है और मेरे पनीर भी कट चुके हैं। तो तब तक मैं मसाले डाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं जैसे कि नमक डाल रही हूँ, लाल मिर्च डाल रही हूँ, हल्दी डाल रही हूँ और मतलब इसमें धनिया डाल लिया है, गरम मसाला डाल लिया है, सारी चीज़ें एक साथ डाल ली है। और नीचे में फिर विहान भी मस्ती कर रहा है। तो बस ये सारी चीज़ें अभी डाल ली है। तो थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लेती हूँ। उसके बाद में फिर ये जो हमारी फिर प्यूरी रहेगी उसके अंदर में फिर मैं इनको ऐड करूँगी। तो अभी फ्रेंड्स बस अभी तेल डाल के, जीरा डाल के और बस अभी मैंने प्यूरी ऐड कर दी है। और उसके बाद में फिर इसमें मतलब कि थोड़ा सा जैसे ही हल्का सा फिर बॉईल आ जाएगा, उसके बाद में फिर मैं इसमें और जो मसाले हैं वो ऐड करूँगी। तब आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा हल्का सा फिर बॉईल आ गया है। आ, तो बस अभी इसमें मैं जो मैंने मसाले लिए हैं उसको भी अच्छे से ऐड कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं इसका कितना अच्छा कलर दिख रहा है। और मैंने एक्चुअली काफ़ी दिनों बाद में Palak paneer की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, क्योंकि Diwali का दिन था, तो इसलिए फिर इस वजह से फिर विहान के पापा बोले कि आज कुछ डिफरेंट सा कर लेते हैं, तो सोचा कि Palak paneer बना लेते हैं। बाकी तो इस बार मम्मी थी नहीं, तो इतना कुछ मन भी नहीं कर रहा था खाने के लिए, तो बाकी तो इतना कुछ तैयार नहीं किया। तो बस अभी ये देखिए हो चुकी है रेडी मसाला। और तो बस अभी इसमें पालक ऐड कर देती हूँ। और बहुत ज़्यादा देर तक फिर ऐसा है कि पालक को डाल के पकाना नहीं पड़ता है, तो बस जैसे ही थोड़ा सा मतलब हल्का सा फिर बॉईल आने लग जाएगा, वैसे ही फिर मैं इसमें पनीर ऐड कर दूँगी। तो अभी आप देख सकते हैं कि पालक का जो कलर है वो भी थोड़ा सा हल्का सा चेंज हो गया है। तो बस फ्रेंड्स अभी इसमें पनीर डाल दिए हैं।
और पनीर जो है वो मैंने कच्चा ही डाला है। इसमें मैंने इसको मतलब कि फ्राई नहीं किया है क्योंकि पालक को, Palak Paneer के अंदर में थोड़ा ये कच्चा जो पनीर है वही अच्छा लगता है, फ्राई किया हुआ अच्छा नहीं लगता है। और फ्रेंड्स इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं ऐड कर रही हूँ वो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ घी। इससे जो Palak Paneer का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो बस अभी मैंने थोड़ा सा घी ऐड कर दिया है एक फ्लेवर ऐड करने के लिए Palak Paneer में। तो बस अभी ऑलमोस्ट मेरी जो Palak Paneer की सब्ज़ी है वो फ्रेंड्स अभी तैयार हो चुकी है। तो बस Palak Paneer की सब्ज़ी मेरी रेडी हो चुकी है। बाद में फिर जो पूरी वगैरह बना रही हूँ मैं बाद में बनाऊंगी। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है Palak Paneer की सब्ज़ी।
आज मैं विहान को पहनाने वाली हूँ ये वाली ड्रेस Diwali के लिए जो उसके लिए लेके आए थे, तो बस अभी यही पहनाऊंगी। उसके बाद फिर आपको दिखाऊंगी विहान कैसा लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं हो चुकी हूँ रेडी। तो ये देखिए मैंने ये वाली साड़ी वियर की हुई है और ये देखिए हमारे क्यूट से विहान को, ये देखिए, हेलो बोलो फ्रेंड्स, ये है मेरा सिंपल सा लुक। तो आपको कैसा लग रहा है प्लीज कमेंट करके बताइएगा, और ये मेरी साड़ी कैसी लग रही है वो भी बताइएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्यारी सी छोटी सी फैमिली, ये देखिए हमारे क्यूट से विहान को। और अभी हम रेडी हो चुके हैं, बस पूजा करनी बाकी है। तो आप देख सकते हैं हमारे क्यूट से विहान को, कितना क्यूट सा लग रहा है। देखो आज कुर्ता पजामा पहना है तो। हाँ हेलो बोल दो बेटा सबको, एक बार बोलो हेलो, बोलो हेलो फ्रेंड्स, इधर देख के बोलो हेलो फ्रेंड्स, बोलो हेलो फ्रेंड्स।
हेलो बोलो, हेलो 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 फ्रेंड्स, इधर देख, इधर देखो, इधर देख, इधर देख, यहाँ यहाँ देख।
ओ <laughs> चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं थोड़ी देर में।
ना बेटी को चलो यार, चलो।
तो फ्रेंड्स अभी बस हमारी पूजा हो चुकी है स्टार्ट।
ले आओ।
और एक्चुअली क्या है ना कि इस कमरे में बहुत सारा सामान रखा हुआ है, तो इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा स्पेस नहीं है, तो इसी वजह से फिर हमें, हमने यहाँ पे ही पूजा का मतलब पूरा सेटअप कर रखा है। आ, तो बस अभी हम फिर पूजा कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं विहान के पापा को मोली बांध रही हूँ हाथ पे। और बस वही है कि विहान जो है वो हमारा बहुत ही खुश होता है जब भी पूजा स्टार्ट होती है, तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है पूजा करने में, काफ़ी खुशी मिलती है उसे। और जैसे ही देखेगा कि अभी मम्मा पूजा करने वाले, तो वो बहुत ही खुश रहता है। तो अभी आप देख सकते हैं वो मेरे पास कैसे खड़ा हुआ है पूजा के पास में। और एक चीज़ अच्छी है कि विहान बिल्कुल भी जब पूजा करते हैं तो बिल्कुल परेशान ऐसे करता नहीं है। ले, और यहाँ पे वो बोल रहा है कि मम्मा मुझे पूजा करनी है। तो बस अभी उसको मैंने किसी तरीके से नमकीन का पैकेट दिखा था, फिर उसका मैंने ध्यान भटकाने के लिए उसका नमकीन का पैकेट दे दिया। तो पूजा हो गई है फ्रेंड्स हमारी। इस Diwali पर मम्मी की कमी तो बहुत ही ज़्यादा फील हुई पूजा करते समय।
फ्रेंड्स अभी हमने कर ली है पूजा और ये मैंने पूजा का प्रिपरेशन किया था पूरा। आ, तो आप देख सकते हैं और ये है आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये है खील खिलौने। आ, ये हमारे यहाँ पे इसकी बहुत मान्यता है क्योंकि पूजा में ये रखने होते हैं और ये इसी तरीके से हम लोग रखते हैं। आ, तो आप देख सकते हैं कि ये इस तरीके से फिर अभी हमारी पूजा हो चुकी है।
तो फ्रेंड्स होपफुली आप सबकी भी Diwali बहुत ही अच्छी रही होगी। तो आप सब किस तरीके से पूजा करते हैं वो भी मुझे कमेंट करिएगा आप, क्योंकि ऐसा होता है कि हर किसी के पूजा करने का जो तरीका होता है वो थोड़ा अलग होता है, लेकिन सबसे जो बड़ी चीज़ होती है कि सबके दिल में बस यही कामना होती है कि लक्ष्मी माता उन पर कृपा बनाए रखे और उनके परिवार में खुशहाली बनाए रखे। तो बस हमारी भी यही कामना है कि हमारे सबके परिवार पर लक्ष्मी माता की कृपा बनाई रहे। तो फ्रेंड्स ये जो मेरा Diwali का व्लॉग है ये एक्चुअली थोड़ा हो सकता है दो तीन दिन लेट जाए, क्योंकि क्या है ना कि थोड़ी नेटवर्क की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा हो रही है, तो इस वजह से परेशानी हो रही है। तो आप देख सकते हैं विहान को कितना इंटरेस्ट ले रहा है पूजा में, और आप देख सकते हैं अभी फिर बाहर चला गया है। और ये देखिए बाहर में ये क्या कर रहा है हमारा क्यूट सा विहान। तो फ्रेंड्स बहुत सारी चीज़ें जिनमें विहान के पापा ने हेल्प कर दी थी, तो दिए वगैरह विहान के पापा ने लगा दिए थे, जिससे मेरी काफ़ी हेल्प हो गई, तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे।
ये देखिए फ्रेंड्स हमारे क्यूट से विहान को, ये देखिए पूजा हो गई है हमारे विहान को, पता है भाई पूजा हो गई है। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप हमारे क्यूट से विहान का प्यारा सा लुक। तो फ्रेंड्स बस अभी हमारी पूजा हो चुकी है और बस अभी वही है कि अभी घर पे बात करेंगे थोड़ा मम्मी वगैरह से, और उसके बाद में फिर खाना तो मेरा वैसे रेडी हो चुका है।
देखो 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 देखो
विहान, हाँ तनु दीदी ये रही तो देखो गुड्डू, क्या
ये फ़ोटो खिंचवाओ देखो देखो जल्दी।
यहाँ देखो, हटो हटो, हाँ आराम से।
आओ जूता फिसड़ा का।
ओह ये तो सारे घर में सैर करेगा। कहाँ चल दिए?
तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक्चुअली आप सोच रहे होंगे कि ये हम कहाँ आ गए। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे एक्चुअली हम मैं हमारे जिठानी के घर पे आए हुए हैं, क्योंकि ताई जी और जिठानी वगैरह के पैर छूने के लिए आते हैं, तो बस उसी के लिए आए थे। तो आप देख सकते हैं कि त, त, अपनी दीदी तन्नू के साथ में विहान कितना एंजॉय कर रहा है।
विहान दिखाओ मम्मा को, दिखाओ यहाँ लाके दिखाओ बिल्ली।
और ये देखिए कितनी प्यारी सी कैट है विहान के हाथ में, जो बहुत ही प्यारी सी लगती है। जो विहान ने हमारे घर पे थी वो पूरी ख़राब कर दी है। तो फ्रेंड्स बस अब आप देख सकते हैं विहान किस तरीके से इंजॉय कर रहा है अपनी साइकिल के साथ में।
चला के आओ, चला के आओ बेटा। टूट गया, ऊपर पैडल पे पैर रखो।
तो इसका मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर किया हुआ है, तो वो भी आप देख सकते
हाँ पैडल पे रखो।
फ़ोटो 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 फ़ोटो
हैं।
अच्छा बोलो सबको, बोलो हेलो फ्रेंड्स।
अच्छा हेलो फ्रेंड बोलो। हेलो फ्रेंड बोलो हेलो फ्रेंड हेलो फ्रेंड बोलो।
हाँ
चल। गंदी बात। बंदा।
क्या कर रहे हो आप ये?
माता माता के।
माता की जय कर रहे हो? दिया तो बुझ गया और ये क्या है? आपका एक एक जूता कहाँ गया? रख दो बेटा इसको रखो रखो इसको रख दो। तो फ्रेंड्स अभी हमने खाना खा लिया है, अभी हमारा सबका खाना हो चुका है और बस अभी और तो क्या पटाखे वगैरह तो कुछ इतने छुड़ाने नहीं है इस बार। तो बस अभी कुछ नहीं, बस अभी सोने की तैयारी करेंगे। क्योंकि वही है कि इस बार की जो Diwali है वो उतनी एक्साइटिंग नहीं फील हो रही है जितनी हर साल होती है। और बस अभी वही है कि अभी बस थोड़ा सा ये देखिए हमारे विहान को। हेलो हेलो तो फ्रेंड्स आज का हमारा Diwali Special Vlog आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।